नमस्कार दोस्तों, मैं गरिमा गौर, आप सभी का स्वागत है the Nagari news में। पनीर खाना पड़ सकता है लोगों को भारी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि जो आप पनीर खा रहे हैं वो आपकी सेहत के लिए जहरीला साबित हो सकता है। एक बार फिर मिलावटी खोरी का दौर चल गया है। राजधानी जयपुर में मिलावटखोरों के खिलाफ खाद्य सुरक्षा विभाग ने छापा मारकर 600 किलो नकली पनीर बरामद किया। ये मामला शास्त्री नगर इलाके का है, जहां पनीर बनाने की फैक्ट्री में शैंपू और डिटर्जेंट पाउडर जैसे कपड़े धोने वाले वॉशिंग पाउडर का इस्तेमाल करके पनीर बनाया जा रहा था। सुनिए खाद्य सुरक्षा अधिकारियों ने क्या कुछ कहा।
काफ़ी दिनों से हम ट्रेस कर रहे थे जब इस तरह की कोई से नकली पनीर बनाया जा रहा है, तो आज जो सूचना के आधार पर हम यहाँ पे पहुँचे मौके पे।
हम्म।
और यहाँ पे जो आप देख रहे हैं और दूधी शैम्पू वगैरह पड़ा है, पाम ऑयल के पीपे पड़े हैं और उनसे और कम फैट वाला दूध, इन सबको मिक्स करके पनीर तैयार किया जा रहा है, जो लगभग 600 किलो करीब यहाँ पर तैयार बना हुआ पड़ा है, जो विभिन्न रेस्टोरेंट के अंदर और ये पनीर डेयरी पे इन पे सेल हेतु भेजा जा रहा है।
हम्म। हम्म।
आम जनता को यहाँ से तैयार करके वहाँ भेजा जाता है।
हम्म। हम्म।
आज हमने मौके पे इन पनीर के सैंपल लिए हैं, पाम ऑयल को भी सैंपल लिया है, पाम ऑयल को सीज किया है और सारा पनीर अपन डिस्ट्रॉय कर रहे हैं और यहाँ का लाइसेंस भी निरस्त कर रहे हैं।
अच्छा। अच्छा, ये ऐसा क्या सूचना किस तरह से मिली, क्या रहा?
सूचना तो हम काफ़ी टाइम से ट्रेस कर रहे थे इस तरह से कोई पनीर फैक्ट्री है जिस तरह से कर रही थी, तो गेट में हम गए थे रेस्टोरेंट पे, कहाँ से लाया, भी वहाँ से लाया, तो हम इस मौके की ताक में।
हम्म। हम्म।
हम काफ़ी टाइम से यहाँ रेकी कर रहे थे। यह जो परिसर है इसमें कहीं भी किसी प्रकार का बोर्ड नहीं है। सामने से जो गेट है वो बिल्कुल बंद रहता है, लेकिन ये गली में से हमें एक मौका देख के हम आए तो यहाँ तेज़ी से पनीर बन रहा था, नकली पनीर बन रहा था, जिसमें काफ़ी कारीगर काम कर रहे थे।
हम्म। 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 हम्म।
हमने मौके पर मालिक को बुलाया।
हम्म।
मालिक आजम खान जी हैं इसके, वो आए, फिर उन्होंने पूरी प्रक्रिया बताई हमें कि वो कैसे बनता है, तो हम देख के चौंक गए।
हम्म। हम्म।
जैसे कि ये ईडी वो काम में लेते हैं और लगभग 22 पीपे रिफाइंड ऑयल के पाए गए, जिससे और कुछ ये और केमिकल मिला के वो केमिकल रखा हुआ है और ये पनीर तैयार किया जा रहा था, जो लगभग मौके पर 600 किलो पनीर पाया गया, जिसे हम जब्त करके और रेस्टोर करने की कार्रवाई कर रहे हैं और जो भी नियमानुसार कानूनी कार्रवाई है वो कर रहे हैं।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
अधिकारियों से पता लगा कि मिलावटी पनीर खाने से सेहत को गंभीर बीमारियों से गुजरना पड़ सकता है। इसके साथ ही आपको कई मल्टी डिजीज का भी शिकार होना पड़ सकता है। साथ ही अधिकारियों ने पनीर बनाने की फैक्ट्री पर ठोस कार्रवाई की और बरामद किए गए 600 किलो पनीर को डिस्ट्रॉय भी किया।